हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका dataflair में। यार ये पंद्रह दिन पहले कॉग्निशन लैब ने तो बड़ा टेंशन दे दिया है। अब आप बोलोगे सर टेंशन तो बहुत है। I hope आपने भी शायद ये न्यूज़ सुनी होगी, क्योंकि कॉग्निशन लैब ने एक ऐसा सॉफ्टवेयर रेडी किया है Devin. आई होप मैं नाम पहले आपको बता देता हूं कि Devin है, DEVIL है। सर बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है यहां पे कि Devin हमारे लिए DEVIL तो नहीं हो जाएगा, राइट। तो चलिए आज इस टॉपिक पे ही हम सारी बातें करते हैं, क्योंकि आप देखिए पंद्रह दिन से बड़ा मार्केट में Devin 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 चल रहा है और बच्चे बड़े कंफ्यूज हैं कि सर आगे हमारा फ्यूचर क्या होगा, programming लैंग्वेजेस का कोई फ्यूचर बचा है या नहीं बचा है, क्योंकि जो भी थोड़ी बहुत बातें हमने Devin के बारे में भी सुनी है बड़ा कंफ्यूज क्रिएट कर रही है। तो आज के इस वीडियो में चलिए इस Devin को समझते हैं, आगे programming स्कोप को समझते हैं, Future of programming की बात करते हैं। तो पहले मैं आपको थोड़ा सा Devin का इंट्रोडक्शन देता हूं कि कॉग्निशन लैब ने अभी एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया है जो कि AI based non human software है, और उनका यह कहना है कि ये जो सॉफ्टवेयर है एक्चुअली ये सॉफ्टवेयर नहीं है, it's a software engineer है। मतलब software is a software engineer, right. मतलब ये भी आप और हमारी तरह बाकायदा coding लिखेगा। ओके, यदि आपके एप्लीकेशन में कोई बग्स हैं, यदि कोई एरर्स हैं, तो ये एरर को भी फाइंड आउट करेगा, ओके, और बाकायदा एप्लीकेशन को डिप्लॉय भी करेगा। ये कहना है कॉग्निशन कंपनी का, जिन्होंने अभी रिसेंटली एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया जिसको हम बोल रहे हैं actually it is an AI based non human software engineer. अब बड़ा कंफ्यूजन ये है बच्चों के बीच में, क्योंकि देखिए मैं ऑफलाइन मोड में भी क्लासेस लेता हूं, बच्चे बड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर अब ये क्लास पढ़े ना पढ़े, आपके वीडियोस देखें, आपसे ऑफलाइन मोड में पढ़े। तो मेरा ये मानना है, देखिए सबसे पहले तो आप हमेशा किसी भी नई अपडेशन के लिए अपने आप को रेडी रखिए, ठीक है। तो ये सॉफ्टवेयर देखिए कोई आज से सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट अपडेट नहीं हुए, चैट जीपीटी आया तब भी यही घबराहट थी, अब ये नया सॉफ्टवेयर आ गया है Devin तब भी यही टेंशन है। तो ये टेंशन तो चलते रहेंगे, क्योंकि आप चलिए मैं थोड़ा सा यहां से थोड़ा सा थोड़ा टाइम पीछे आपको लेके चलता हूं, ठीक है। आपने जिस एरा में शायद programming सीखना शुरू करी है तब आपके पास फ्रेमवर्क अवेलेबल थे ना, कि आपने जावा के लिए शायद नेटबीन्स को यूज किया होगा, इक्लिप्स को यूज किया होगा, ओके, एंड्रॉइड के लिए आप अलग अलग फ्रेमवर्क को यूज कर रहे हैं, राइट। लेकिन हमने जिस टाइम से coding शुरू की है, हम हमारा कोड जावा का कोड नोटपैड में लिखते थे। मैं आज भी बच्चों को यही सजेस्ट करता हूं कि अगर आप कोर कॉन्सेप्ट सीखना चाहते हैं तो नोटपैड में जावा का कोड लिखें, राइट। नोटपैड से हम आए जब फ्रेमवर्क पे, तो वहां भी हमें लगा, क्योंकि इंटेलिजेंट फ्रेमवर्क है। आपको पता है नेटबीन्स में जब आप जावा का कोड लिखते हैं तो आधे से ज्यादा कोड स्ट्रक्चर तो वो खुद ही आपको रेडी करके दे देता है। आप पीएसवीएम लिख के टैब बटन प्रेस किए, पब्लिक स्टेटिक वॉइड मेन लिखा आ जाएगा। आप ट्राई ऑल टैब कीजिए, ट्राई कैच का ब्लॉक बन के आपके सामने आ जाएगा। आप एसओ एस आउट लिखिए, system dot out dot println अपने आप आ जाएगा। तो ये भी तो इंटेलिजेंट सॉफ्टवेयर आए ना, राइट। लेकिन इनके आने से हमें कभी घबराहट नहीं हुई। लेकिन आज बच्चे बड़े घबरा जाते हैं कि चैट जीपीटी आया तो घबरा गए। देखिए कोई भी नई technology जब आई है तो आप समझने की कोशिश करिए कि उसको आपको एडॉप्टिव नेचर के साथ लेना पड़ेगा।
आपको उसको एडॉप्ट करना पड़ेगा। अगर आप आईटी इंडस्ट्री में ग्रोथ चाहते हैं तो आपको समय के साथ अपने आप को चेंज करना पड़ेगा। और यही आप समझिए, Devin से हमारा कोई कंपटीशन नहीं है। Devin को यूज करके हम अपने सॉफ्टवेयर स्किल्स को कितना इंप्रूव कर सकते हैं, ये हमें आगे देखने वाली बात होगी, नो डाउट। अब आप देखिए Devin का जो फ्यूचर इफेक्ट होगा वो क्या होगा, पहले मैं आपको बताता हूं। नो डाउट जो कोड आप लिख रहे हैं अब आपके लिए वो Devin लिखेगा, ऑब्वियस सी बात है, राइट। तो फिर क्वेश्चन आता है सर फिर हमारी जरूरत क्या है? तो आप देखिए अभी भी यहां से अगर बात करें तो 10 साल लगेंगे इस चीज का माइंडसेट बनाने में कि यदि किसी मशीन ने कोई सॉफ्टवेयर रेडी किया है तो उसको बिना किसी रिव्यू के डिप्लॉय कर दिया जाए। आपको क्या लगता है कि माइंडसेट अभी है लोगों का रेडी इस चीज के लिए कि एक मशीन ने आपका पूरा सॉफ्टवेयर रेडी कर दिया है बिना किसी रिव्यू के, बिना ह्यूमन इंटरवेंशन के, आप उस सॉफ्टवेयर को जो आपके लिए एक मशीन ने रेडी किया है, एक सॉफ्टवेयर, ऐसा सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो कि एआई बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, जो कि नॉन ह्यूमन सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, अगर आपके लिए उसने वो सॉफ्टवेयर रेडी किया है, आप उसको बिल्कुल आंख बंद करके डिप्लॉय कर देंगे, क्लाइंट को हैंडओवर कर देंगे। बॉस इस थॉट में आने में यहां से भी अभी 10 साल लगेंगे, जो मेरा सोचना है। यस, ये जरूर होगा कि जो टीम अभी तक 10 लोगों की होती थी अब वो 7 लोगों की या 5 लोगों की होगी, लेकिन वो 5 में आप और हम भी तो हो सकते हैं ना। आप ये क्यों नहीं सोच रहे हैं? आप हमेशा ये सोचते हैं कि सर कंपनी, अब जब चैट जीपीटी आया तो आपने मार्केट थोड़ा सा सुना होगा कि सर कंपनीज ने Software Engineers को मतलब निकालना शुरू कर दिया, राइट। लेकिन यहां पर आप देखिए इसका चैट जीपीटी के आने से कोई लेना देना नहीं है। हमेशा मार्केट से वही बंदा आउट होगा जो अपने आप को अपडेट नहीं कर रहा है, यह मेरा मानना है। तो यदि आपको लगता है कि आपको कंसिस्टेंसी के साथ सॉफ्टवेयर फील्ड में बने रहना है तो अपनी स्किल्स को अपग्रेड करते रहना पड़ेगा, नई technology को एडॉप्ट करना पड़ेगा। आप सोचिए ना, इतने फ्रेमवर्क आ गए, जावा की बात करें, अब टर्बो सी, हम जब कोड लिखते थे जब टर्बो सी हुआ करता था, लेकिन उसके बाद वीएस कोड आ गए, लॉट ऑफ एडिटर। अगर आज भी हम नोटपैड और टर्बो सी को यूज कर रहे हैं तो क्या मैं आपके सामने आके ये सारी बातें कर सकता हूं? मैं 20 साल से पढ़ा रहा हूं और 20 साल का एक्सपीरियंस मेरा ये कहता है कि यदि आप टाइम के साथ अपने आप को अपडेट करते रहेंगे तो आपके लिए कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो एक्चुअली Devin का जो इफेक्ट होगा आने वाले टाइम पे, अगर हम उसकी बात करें तो ये जरूर बात है कि एक ह्यूमन और Devin साथ में मिलकर काम कर सकते हैं कि Devin आपके लिए कोड लिखेगा, ह्यूमन उस कोड को रिव्यू करेगा और रिव्यू करने के बाद फिर उस सॉफ्टवेयर को डिप्लॉय कर दिया जाएगा। क्योंकि अभी तक भी माइंडसेट ये बिल्कुल प्रिपेयर नहीं होगा कि मशीन पे पूरी तरह से डिपेंडेंट हो जाए या हम एक ऐसे ऐसे टूल पे पूरी तरह से डिपेंडेंट हो जाएं जो कि नॉन ह्यूमन है, जिसमें ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं है, राइट। क्योंकि आज भी अगर आप किसी भी कंपनी को देखें तो ऐसी कोई कंपनी नहीं है जो बिना ह्यूमन के आज भी वर्क कर रही हो। बताइए मुझे, कोई भी किसी भी फील्ड को ले लीजिए, human intervention is always required, क्योंकि एआई है बॉस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट है, ओरिजिनल इंटेलिजेंसी नहीं है। ओरिजिनल इंटेलिजेंसी आज भी ह्यूमन माइंड ही है, इसलिए घबराने की कोई जरूरत नहीं है बच्चे, क्योंकि ये जितने टूल्स आपके लिए आने वाले हैं, जितने टेक्नोलॉजीज आपके लिए आने वाली हैं, ये आपकी हेल्प के लिए आने वाली है। जब कैलकुलेटर से कंप्यूटर आए तो लोगों ने सोचा अरे बाप रे अब तो बिल्कुल जॉबलेस हो जाएंगे, लेकिन आप सोचिए उसके बाद क्या हुआ, इंटरनेट आया, इंटरनेट से रिलेटेड टेक्नोलॉजीज आई, लेकिन हर बार अपग्रेडेशन ही हुआ है। आप सोचिए ना कि जब मार्केट में अमेजॉन आया, स्विगी आया, तो लोगों ने सोचा यार अब जो ऑफलाइन शॉप्स हैं वो सारी बंद हो जाएंगे, लेकिन वहां पर उन्होंने थोड़ा सा डबल माइंड और दिमाग से काम किया। वो ऑफलाइन भी अपने आप को प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं और उन्होंने अमेजॉन पे भी अपने आप को रजिस्टर्ड कर लिया है, तो अब वो दो तरीके से अर्निंग कर रहे हैं। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि जब कोई technology आई है तो उसको हम किस तरीके से एडवांटेज ले सकते हैं, बजाय ये सोचने के कि अब हम बैठ जाएंगे और अब हमारा कुछ नहीं होने वाला। यार अपग्रेड तो करना पड़ेगा ना। मैंने जो एग्जांपल आपको दिया कि अब एक प्रोडक्ट स्विगी स्विगी पे भी बिक रहा है और वही प्रोडक्ट ऑफलाइन भी सेल हो रहा है, तो अर्निंग तो दो तरीके से हो रही है ना। तो आप समझिए, तो एआई बेस्ड ये जो टूल है Devin, एक्चुअली इस Devin के फ्यूचर का इफेक्ट होंगे ये तो समय के साथ समझ में आएगा, लेकिन ये बिल्कुल आप बेफिक्र रहिए कि आने वाले टाइम में भी लैंग्वेजेस या टेक्नोलॉजीज कभी भी डाउनफॉल नहीं आने वाला है। जो technology आप पढ़ रहे हैं उस technology को पढ़ते रहिए, उस technology को एंड तक लेके जाइए, क्योंकि ह्यूमन इंटरवेंशन हमेशा किसी भी आईटी इंडस्ट्री में रहेगा और यहां नहीं आने वाले 10, 20, 25 साल तक भी रहेगा। यस, फ्यूचर क्या होगा वो मैं अभी प्रेडिक्ट करना आपके लिए भी मुश्किल है और मेरे लिए भी मुश्किल है। लेकिन अब अब यहां पर एक क्वेश्चन आता है, देखिए बिल्कुल एक क्वेश्चन आता है, मैं अभी अपनी बात को बीच में रोक के पहले इस बारे में बात करता हूं कि सर फिर Devin की इतनी हाइप क्यों क्रिएट की गई, ठीक है, क्यों इस सॉफ्टवेयर को इतनी हाइप के साथ मार्केट में लॉन्च किया गया है? तो आप देखिए, कंपनी जब भी अपना कोई प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च करती है तो हाइप क्रिएट करना जरूरी होता है, उनको अटेंशन देना जरूरी होता है ताकि वो ये बता सकें कि हम इस तरीके का सॉफ्टवेयर मार्केट में लाने वाले हैं जो कि एआई बेस्ड Software Engineer होगा, जो कि एक नॉन ह्यूमन Software Engineer होगा। अभी भी आप Devin के बारे में यह नहीं कह सकते कि it is hundred percent ready product, अभी बहुत सारा काम उसमें होना बाकी है। और ऐसे तो बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जो top most MNC companies background में रन कर रही हैं। आपको तो हर नए साल में, हर साल में ऐसे नए नए प्रोडक्ट मिलेंगे और हाइप भी मिलेगी। हाइप मिलने का रीजन ये है, दे वांट फंडिंग, उनको चाहिए फंडिंग, ठीक है। और वो फंडिंग तब मिलेगी जब लोगों का उस प्रोडक्ट पे बिलीव होगा, जब लोग उस प्रोडक्ट को समझेंगे, जब लोगों को उस प्रोडक्ट के बारे में पता चलेगा, और वो पता चलाने के लिए ही इतनी हाइप क्रिएट होती है। देखिए ना, कोई भी प्रोडक्ट जब मार्केट में आएगा तो बाकायदा उसकी मार्केटिंग होगी। अब वो मार्केटिंग दोनों तरीके से होती है, पॉजिटिव भी होती है, नेगेटिव भी होती है। आपको सोचना है कि आपको पॉजिटिव साइड में जाना है या आपको नेगेटिव साइड में जाना है।
तो यहां पर यह सोचना बिल्कुल गलत है कि Devin आपके कंपटीशन के लिए आया है या इसके बाद Software engineering के जॉब कम हो जाएंगे या coding का जॉब नहीं रहेगा। और आप देखिए, अगर आपको यह भी डर लगता है तो आप मुझे बताइए, क्या coding करना ही सॉफ्टवेयर इंजीनियर का काम होता है? सोच के देखिए जरा, क्या कि एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में केवल coding ही सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है? चलिए coding वाला पार्ट हम Devin को दे दें, उसके बाद भी तो 25 और चीजें हैं ना। आपको सॉल्यूशन आर्किटेक्ट के टास्क को आप समझने की कोशिश करिए, सिस्टम एनालिसिस के टास्क को आप समझने की कोशिश करिए, डिप्लॉयमेंट के टास्क को आप समझने की कोशिश करिए, टेस्टिंग को आप समझने की कोशिश करिए। केवल coding करना ही एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट नहीं होता है बच्चे। तो coding आपकी हेल्प Devin कर सकता है, लेकिन उसके अलावा आपने कभी एचडीएलसी पढ़ा हो, सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल, देखिए आप उस एचडीएलसी के स्टेप्स को कि coding किस लेवल पे आती है और उसके बाद भी नंबर ऑफ स्टेप्स कितनी है। तो Devin हर जगह आपकी हेल्प थोड़ी ना करेगा। तो बिना ह्यूमन इंटरवेंशन के या बिना ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट के यह कहना कि आप एक मशीन से पूरा सॉफ्टवेयर रेडी करके डिप्लॉय कर देंगे, तो अभी तो इस चीजों में आने में बहुत समय लगेगा, बहुत टाइम लगेगा। इसलिए Devin से बिल्कुल भी डरने या घबराने की जरूरत नहीं है। आप जिस technology को पढ़ रहे हैं उस technology को पढ़ते रहें, Devin के बारे में पढ़ें, बिल्कुल उसको भी समझें और ये सोचें कि Devin किस तरीके से आपकी हेल्प कर सकता है। मैंने जितना Devin के बारे में भी पढ़ा है, मेरा ये मानना है it's completely raw structure right now. मतलब अभी भी हम ये नहीं कह सकते हैं कि आप 100% उस पर फेथ कर सकते हैं। मैं चैट जीपीटी पे कई बार कोड लिखता हूं, लेकिन उस कोड को मैं एज इट इज अपने एप्लीकेशन में डिप्लॉय नहीं कर सकता। मैं आज भी उस कोड को रिव्यू करता हूं, रिव्यू करने के बाद उसमें जो भी मेरे हिसाब से चेंजेस मुझे करने होते हैं वो चेंजेस करने के बाद ही वो एप्लीकेशन के लिए रेडी होता है। तो ये कहना कि आप एक कोड को चैट जीपीटी से या Devin को यूज करके आप एज इट इज डिप्लॉय कर देंगे, दिस इज अभी तो इसमें जिसको हम बोल रहे हैं hindi में मिथ्या है, अभी सोच है, आने वाले टाइम में क्या होगा ये समय बताएगा। ठीक है, तो आई होप कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है कि Devin is not a devil, है ना, ये Devin ही है और हमारे लिए भी Devin ही रहेगा। तो इसलिए बिल्कुल अपने करियर को लेके बेफिक्र रहिए, टेक्नोलॉजीज अपग्रेड करते रहिए। जो भी टेक्नोलॉजीज आप पढ़ रहे हैं, अगर आप जावा साइड में है जावा को पढ़ते रहिए, अगर आप पाइथन साइड में है पाइथन को पढ़ते रहिए, अगर आप मोबाइल डेवलपमेंट में है तो मोबाइल डेवलपमेंट में रहिए, अगर आप यूआई डिजाइनिंग में है तो बिल्कुल अपने टेक्नोलॉजीज को आप अपग्रेड करते रहिए और Devin को डेविल समझने की कोशिश बिल्कुल भी मत करिए। ठीक है, तो आई होप इंफॉर्मेशन आपको पसंद आई है। तो चलिए फिर मुलाकात करेंगे और ऐसी ही बातें जारी रहेंगी। Take care, bye bye.